जिन भी छात्र व छात्राओं की परीक्षा प्राचीन इतिहास की होने वाली है और वो बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं तो उनको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको जो क्वेश्चन बताने वाले हैं लगभग लगभग यही प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। छोटी सी वीडियो बना रहे हैं लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण और हेल्पफुल है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, एक एक क्वेश्चन जानते हैं, उसके बाद उसका उत्तर भी हम आपको बताने का प्रयास करेंगे, उसके बाद पूरी जानकारी आपको हम दे रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आज की इस वीडियो का मतलब जो क्वेश्चन है ध्यान से सुनेंगे, ये बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर प्राचीन इतिहास का पूरा का पूरा क्वेश्चन एंड आंसर की ये पूरी की पूरी सीरीज है, तो ध्यान से समझ लीजिए। वैदिक कालीन राजा की स्थिति का वर्णन कीजिए, यानी कि वैदिक काल जो था, ठीक है, उसमें राजा की कंडीशन सिचुएशन कैसी थी उसके बारे में आपको थोड़ा परिचय बताना है। तो ध्यान से सुनेंगे। राजा राज्य का प्रमुख अधिकारी राजा होता था, यानी राज्य का जो मुखिया होता था उसको राजा कहा जाता था, जिसका पद वंशानुगत था, मतलब कि वो दर बाई दर जैसे कि वंश उसका बढ़ता था, ठीक है, उसी हिसाब से जैसे कि मान लीजिए कोई एक राजा था, ठीक है, वंश उसका मुख्य रहा, बस उसका बेटा हुआ तो वो राजा बना, इसी तरह दूसरा उसका बेटा हुआ तो वो राजा बना, इसी तरह स्टेप बाय स्टेप चलता रहा प्रोसेस, ठीक है। तो ऋग्वेद जो कि बहुत ही पॉपुलर और सबसे पुराना वेद है, ठीक है, चार वेद हैं जिनमें सबसे पॉपुलर और पुराना वेद है ऋग्वेद, ठीक है। और इसी वेद से ज्ञात होता है कि कभी-कभी राजवंश में से ही किसी व्यक्ति को चुनकर राजा बनाया जाता था। ऋग्वेद में राजा के कार्यों का स्पष्ट रूप से वर्णन नहीं किया गया है, किंतु ऐसा प्रतीत होता है कि राजा का सबसे पवित्र एवं समन्वय कार्य शत्रुओं से प्रजा की रक्षा करना था। यानी कुल मिला के वैदिक काल में राजा का जो मुख्य उसका उद्देश्य था या फिर राजा का मुख्य जो कार्य होता था वो जो जनता थी उनकी रक्षा करना, जो भी ठीक है शत्रु हैं, जो भी दुश्मन हैं, जो भी अन्य प्रदेश के लोग हैं जो हमारे किसी भी प्रजा को नुकसान पहुंचाएँ, उनसे उनकी रक्षा करना, ठीक है, और हर प्रकार से, ठीक है, हर प्रकार से अपनी जनता के लिए, अपने जो, ठीक है, वहाँ की प्रजा है उसके लिए हर सुख दुख में उनके साथ खड़े हों, ठीक है। ये कंडीशन थी वैदिक काल की, ठीक है, वैदिक काल की राजा की। उसके बाद जनता भी इसके बदले में राजा के प्रति भक्ति भाव रखती थी, राजा को ठीक है, राजा को कर देती थी कि भाई जिसे उसको समस्या ना हो, और राजा को उसी हिसाब से वो लोग प्यार भी करते थे जैसे कि एक फैमिली में किसी इंसान से कोई बच्चे से या फिर किसी से कोई करता है, ठीक वैसे ही व्यवहार था। तो कुल मिला के ये अच्छी बात है कि वैदिक काल में जो राजा की स्थिति थी वो बहुत ही अच्छी थी और अच्छी भी रहनी चाहिए, ताकि जो प्रजा है और जो राजा है उनके भी जो बीच है जो संबंध है वो बरकरार रखे, ठीक है। तो मुख्य कार्य यही था कि भैया शत्रुओं से प्रजा की रक्षा करना, ठीक है।
बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भैया वैदिक कालीन शिक्षा व्यवस्था कैसी थी? तो वैदिक कालीन यानी कि पहले वैदिक समय की जो शिक्षा थी वो कैसे थी? तो आज आप लोग जानते हैं कि स्कूल खुल गए, कॉलेज खुल गए, डिग्री कॉलेज हो गए हैं, ठीक है, आईटीआई संस्थान हो गए, पॉलिटेक्निक हो गए, तो बहुत सारे छात्र अलग अलग शिक्षण संस्थान में पढ़ने जाते हैं। लेकिन वैदिक काल की शिक्षा कैसी थी उसके बारे में क्वेश्चन है। तो उत्तर में लिखना कि आर्यों ने अपनी संस्कृत के विकास, संरक्षण एवं प्रसार के लिए शिक्षा की व्यवस्था की थी। शिक्षा ऋषियों के द्वारा मौखिक रूप से प्रदान की जाती थी। इस काल में शिक्षा बौद्धिक एवं तकनीकी विचार देती थी। शिक्षा का उद्देश्य ईश्वर भक्ति की प्रेरणा, सामाजिक तत्वों का बोध एवं चरित्र निर्माण। इस काल में बालकों के साथ साथ बालिकाओं का भी शिक्षा प्रदान की जाती थी, ठीक है। किस काल में? वैदिक काल में। तो कुछ इस प्रकार बेसिक सा उत्तर लिखेंगे वैदिक काल में शिक्षा की व्यवस्था के बारे में, ठीक है। और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है और वर्त हो सकता आधुनिक काल की शिक्षा व्यवस्था के बारे में आ जाए या फिर वैदिक काल की शिक्षा की व्यवस्था के बारे में आ जाए, प्रश्न फंसेगा, ध्यान रखेंगे। मोहनजोदड़ो से जुड़ा हमेशा एक प्रश्न फंसता है, तो इस बार भी पूरी उम्मीद है कि फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। मोहनजोदड़ो में भी एक गढ़ी का अवशेष मिला है जो 10 मीटर से 20 मीटर ऊंचे कृत्रिम पहाड़ी पर निर्मित की गई थी। नदी की बाढ़ से रक्षा के लिए इसकी चतुर्दिक ऊंचा बांध बना था जिसकी चौड़ाई लगभग 21 मीटर थी। गढ़ी के दक्षिण पूर्व किनारों पर पक्की ईंटों से निर्मित एक ठोस बुर्ज उपलब्ध है। मोहनजोदड़ो के ठीक है, गढ़ी के दक्षिण वर्गाकार सत्ताईस दशमलव तैंतालीस मीटर बीस स्तंभों पर टिका भवन का अवशेष कई संभावनाओं को इंगित करता है। पाँच पाँच की चार पंक्तियों में बीसों स्तंभ हैं। इसमें चौकियां बनी हैं जो संभवतः बैठने के उपयोग में लाई जाती हैं। एक बड़ी चौकी पश्चिम दिशा के मध्य भाग में बनी थी। तो मतलब कि है मोहनजोदड़ो का पूरा का पूरा यहाँ पर बताया गया है कि कितना एरिया में है और साथ साथ में उसमें बताया गया कितने स्तंभ हैं, कितनी चौकियाँ हैं। तो ये बेसिक से परिचय आपको तैयार कर लेना, हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है। और अगला कोई इतना महत्वपूर्ण है, ठीक है, मृदभंडो ऐतिहासिक महत्व इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इग्नोर कर सकते हैं इसको, ठीक है। अगला प्रश्न जो है हड़प्पा संस्कृत के निर्माता, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका परीक्षा में, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इस संबंध में अलग अलग लोगों के अलग अलग मत मतभेद हैं, तो चलिए जानते हैं। इस संबंध में तीन मत हैं। प्रथम मत में लक्ष्मण स्वरूप वत्स ने आर्यों को सिंधु सभ्यता का निर्माता माना है, ठीक है। उसके बाद द्वितीय में गार्डन चाइल्ड ने सुमेरियों को सिंधु सभ्यता का निर्माता माना है और तीसरे में मत में जॉन मार्शल ने द्रविड़ों को सिंधु सभ्यता का निर्माता माना है। डॉक्टर निर्मल चंद्र पांडे का मत है कि भूमध्य सागरीय सिंधु प्रदेश में सबसे अधिक बहुसंख्या में थी, ठीक है। भूमध्य सागरीय सिंधु प्रदेश में सबसे अधिक बहुसंख्या में थी, इसी जाति ने सबसे अधिक योगदान दिया है, ठीक है। तो इस प्रकार से बेसिक सा परिचय लिखेंगे हड़प्पा संस्कृत के निर्माता के बारे में, ठीक है।
अलग अलग आप आप लोग को भी लिख देना है, प्रश्न आएगा तो अलग अलग लिख देना कि तीन मत है जिसमें से आपको तीनों मत लिख देना है, ठीक है। लेखन कला की प्राचीनता, ये कभी कदार अतिलघुत्तरे में आता हमेशा नहीं आता है। सतमान क्या था, ये भी अतिलघुत्तरे में कभी कदार आता हमेशा नहीं आता है। अगला क्वेश्चन गारंटी वाला जो कि हमेशा फंसता ही फंसता है और इस बार भी फंसेगा, अभिलेखों के प्रकार के बारे में, ठीक है। तो आप उत्तर लिखेंगे कि प्राचीन भारतीय इतिहास के निर्माण में अभिलेखों का विशेष महत्व है। सुविधा की दृष्टि से अभिलेखों को निम्नलिखित प्रकार से विभाजित किया गया है। व्यापारिक अभिलेख, तांत्रिक अभिलेख, धार्मिक और शिक्षात्मक अभिलेख, शासन संबंधी अभिलेख, ठीक है, प्रशस्ति परक अभिलेख, पूजा या समर्पण परक अभिलेख, दान संबंधी अभिलेख, यानी कि बहुत सारे टाइप के अभिलेख बनाए गए हैं और इन्हीं के बारे में आपको लिखना है। अभिलेख के प्रकार के बारे में यही लिख देंगे, पूरे नंबर फंस जाए मिल जाएंगे। अतिलघु उत्तर में ज़्यादा प्रश्न आता है, ठीक है, और लघु उत्तर में भी कभी कभी आ जाता है। अगला क्वेश्चन लघु उत्तर या दीर्घ उत्तर किसी में भी देखने को मिल सकता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये सिंधु घाटी के धर्म पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसका उत्तर आपको जरूर ध्यान रखना है। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग संभवतः एक ईश्वरीय सत्ता में विश्वास करते थे। किसमें विश्वास करते थे? एक ईश्वरीय सत्ता में, ठीक है। इसे वे विश्व की सृजनात्मक व्यक्त मानते थे। इसे वे विश्व की सबसे सुसज्जित सृजनात्मक शक्ति मानते थे। इस परम शक्ति के दो स्वरूपों की कल्पना उनके मन में ज्ञात होती है, एक परम पुरुष और दूसरा परम नारी, ठीक है। और कालांतर में विकसित हिंदू धर्म की पुरुष एवं प्रकृति, शिव और पार्वती की कल्पना का आधार यही द्वंद्वात्मक धर्म ज्ञात होता है, ठीक है। शिलाखंडों, विशाल वृक्षों तथा पशुओं में आत्मा का निवास मानकर उनकी पूजा करते थे। इससे यह इंगित होता है कि वे बहुदेववादी भी थे, ठीक है। जैसे कि इस समय गाँव माता की पूजा जी की जाती है, ठीक है। पूजा क्या की जाती है आप लोग जानते हैं कि जैसे जैसे कलयुग बढ़ रहा है, गाँव माता को लोग पालते थे, अब तो खेद रहे हैं, ठीक है। पता नहीं कहाँ से क्या कलयुग घोर चल रहा है, ठीक है। आप लोग समझदार हैं, समझ भी गए होंगे। और बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। पिरामिड के विषय में आप क्या जानते हैं, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार परीक्षा में रिपीट हो चुका है, तो पिरामिड के बारे में आपको पढ़ लेंगे, ठीक है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अखनाटन कौन था, ये कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता, तो इग्नोर कर सकते हैं। अगला प्रश्न गारंटी वाला जो कि हमेशा फंसता ही फंसता, कोई ऐसी परीक्षा नहीं गई होगी जिसमें मिस्र में नील नदी या फिर मिस्र को नील नदी का वरदान क्यों कहा जाता है, ये प्रश्न आया ना हो, ठीक है। मिस्र में नील नदी और मिस्र नदी को, ठीक है, मतलब कि मिस्र की जो नील नदी उसको, मिस्र को नील नदी का वरदान क्यों कहा जाता है, ये क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर हुआ है, कई बार परीक्षा में आ चुका है और हमेशा आता रहेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट नहीं, जो जो हम इंपॉर्टेंट उसको आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। वैदिक काल में क्या धार्मिक मान्यताएं प्रचलित है, ये महत्वपूर्ण है। वैदिक, उत्तर वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं, ये भी महत्वपूर्ण, कई बार आ चुका परीक्षा में, ठीक है। उसके बाद सिंधु सभ्यता का विस्तार कहाँ तक फैला, ये भी कई बार आ चुका परीक्षा में, ध्यान रखेंगे इसको भी। सिंधु घाटी की सभ्यता किस प्रकार की थी, ये कभी कभार आता है, ठीक है। और प्राचीन भारतीय इति, इतिहास के स्रोत के रूप में पुराणों का महत्व, ये पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे, ठीक है।
और अगला प्रश्न है कि वैदिक कालीन प्रमुख नदियाँ, ये भी कभी कभार आ जाता है, तो इसको भी तैयार कर लेंगे, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन ये भी है। और वैदिक कालीन राजनीतिक संस्था परिचय भी कभी कभार आ जाता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। पिरामिड वाला हमेशा आता है, जो कि कभी ऐसी परीक्षा नहीं कि जिसमें छूटा हो क्वेश्चन, ठीक है। गीजा क्यों प्रसिद्ध है, ये भी अति लघु उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलता है। वैदिक कालीन सिक्के कभी कभार आता है, ठीक है। और हम्बुराबी जो कि हमेशा रिपीट होता, कभी भी ऐसा प्रश्न नहीं गया जो कि हमेशा, मतलब कि ऐसी परीक्षा नहीं गई जिसमें क्वेश्चन ना आया हो। चीन की दीवार से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा आता, कभी भी छूटा नहीं, ठीक है प्रश्न। और बाकी लॉ, ठीक है, लाओत्से कौन था, ये कभी कदार आता है, वो भी अति लघु उत्तरीय में आता है, ठीक है। तो इस पीडीएफ में बहुत सारे प्रश्न ऐसे दिए गए हैं जो पिछले सालों में रिपीट हुए हैं और इस बार आपकी परीक्षा में आने की संभावना है। तो आपको ये पीडीएफ हम आपको Telegram व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, तो इनमें दिए गए सारे के सारे क्वेश्चन आपको तैयार कर लेना है। बाकी हमारे पास एक और भी स्पेशल पीडीएफ है, जो छात्र मैसेज करेंगे उनको हम वो भी पीडीएफ दे देंगे, ठीक है। यानी कि दो पीडीएफ दे देंगे और दोनों पीडीएफ से ही प्रश्न परीक्षा में आपके फंसेंगे। एक भी प्रश्न आपको शायद ऐसा नहीं होगा जो इस पीडीएफ से बाहर का आएगा, ठीक है। तो दोनों पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सएप पे, Telegram पे, हम आपको दे देंगे, ठीक है। कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछे। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद। और ये पीडीएफ तो तैयारी कर लीजिएगा, इसमें सारे क्वेश्चन है, आप लोग पास हो जाएंगे, इतने क्वेश्चन है इसमें महत्वपूर्ण, ठीक है। जय हिंद। और बेसिक सा और एकदम सिंपल शब्दों में उत्तर है, ये नहीं कि कोई हार्ड वर्ड है आपको समझने में समस्या हो या आप समझ ना पाए, बिल्कुल सिंपल भाषा में, ठीक है। जय हिंद।